Haryana public service commission HPSC में assistant professor के पदों पर भर्ती। असिस्टेंट प्रोफेसर के कुछ पद हैं, पंद्रह सौ पैंतीस पोस्ट हैं। ऑफिशियल वेबसाइट है W W dot H P S C dot G O V dot in. Location Haryana है। रजिस्ट्रेशन फीस एक हज़ार रुपये मेल जर्नल और अदर स्टेट वाले कैंडिडेट्स के लिए, और मेल फीमेल और अदर्स के लिए ढाई सौ रुपये, पीएच के लिए zero. Exam fee online mode, exam online mode होगा। एप्लीकेशन स्टार्ट होंगे दिसंबर 2022 में, लास्ट डेट जनवरी 2023। Exam held on available soon. Haryana HPSC assistant professor vacancy age limit है अठारह सौ अठारह से बयालीस। एज रिलैक्सेशन HPSC के नियमों के अनुसार। एलिजिबिलिटी इसके लिए असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए पीजी होनी चाहिए पचपन परसेंट मार्क्स के साथ, या फिर नेट क्वालिफाइड होना चाहिए या पीएचडी होना चाहिए। पंद्रह सौ पैंतीस पदों के लिए ये क्वालिफिकेशन है। पोस्ट इस प्रकार से हैं। बायोटेक्नोलॉजी की पोस्ट ग्यारह हैं, बॉटनी की पोस्ट एक सौ पैंतालीस है, डिफेंस स्टडी की पैंतीस, इंग्लिश की सात सौ चौदह, माइक्रो बायोलॉजी की दो, मास कम्युनिकेशन की पोस्ट इक्कीस है। फिलोसफी की छः, फिजिकल एजुकेशन की एक सौ उन्नीस, पॉलिटिकल साइंस की एक सौ पैंतालीस, साइकोलॉजी की एक सौ बीस, पंजाबी की अड़तीस, संस्कृत की चालीस, सोशियोलॉजी की पाँच, टूरिज्म की आठ पोस्ट हैं, जियोलॉजी की एक सौ पच्चीस पोस्ट हैं। सिलेक्शन प्रोसेस, सिलेक्शन प्रोसेस के लिए सबसे पहले रिटन एग्जाम होगा पचास मार्क्स का, फिर उसके बाद इंटरव्यू होगा और इंटरव्यू साढ़े बारह मार्क्स का होगा, जबकि क्वालिफिकेशन अचीवमेंट साढ़े सैंतीस अंक हैं क्वालिफिकेशन के नंबर। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल होगा उसके बाद, और फिर उसके बाद सिलेक्शन। पैटर्न क्या होगा एग्जाम का, नेगेटिव मार्किंग होगी एक वन फोर्थ, चार क्वेश्चन गलत होने पर एक, एक मार्क काट लिया जाएगा। टाइम लिमिट है दो घंटे। मोड ऑफ एग्जामिनेशन है objective type, O M R sheet based exam है, ओ एम आर शीट पर एग्जाम लिया जाएगा। नंबर ऑफ क्वेश्चन नब्बे आएंगे कंसर्न सब्जेक्ट में और नब्बे नंबर का पेपर होगा। हरियाणा जी के इसके अंदर दस नंबर की मिलेगी, टोटल मिलाकर के सौ नंबर का पेपर हो जाता है आपका ये।
अधिक जानकारी के लिए आप ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं, वहाँ से आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन से पूरी जानकारी ले सकते हैं।